हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इलेक्ट्रॉनिक स्टडी यूट्यूब चैनल पर। यहाँ पर हम बात करेंगे आपकी एक, जब आप बात करते हो शिक्षा शास्त्र को लेकर के, आप किसी भी सब्जेक्ट को लेकर के बात करें, पेपर वन या पेपर टू से, जो भी आपकी Pedagogy के क्वेश्चंस या जो भी पेडागॉजिकल इश्यूज शिक्षण शास्त्रीय मुद्दों से जो आपके सवाल बनते हैं, अगर आप ये पूरा वीडियो हमारा देखते हैं, लगभग आधे घंटे पैंतीस मिनट का वीडियो होगा, अगर आप ये पूरा वीडियो यहाँ से देखते हैं तो जी हाँ, जो लास्ट में सबसे लाइन लिखा हुआ है ना, वो आप ज़रूर में आकर के एक बार बोलेंगे। तो Positive और Negative Tag Words को लेकर के ये हमारा वीडियो है। क्या कुछ चीज़ें हैं, केवल आप उनको, आपको उन्हीं वर्ड्स का ध्यान रखना है और उसके बाद आपका जो क्वेश्चन का जो आंसर है वो फटाक से निकलेगा। तो चलिए बिना किसी देरी के अब हम शुरुआत करते हैं। और ये है CTET परीक्षा की वैक्सीन, हाँ जी, तैयार कर दी गई है हमारी तरफ से। तो थोड़ा सा अब यहाँ पर शुरुआत कर लेते हैं बिना किसी देरी के। लिखा है, सबसे पहले हम जो बात करेंगे वो हम Positive Tag Words से बात करेंगे कि Positive Tag Words जो है वो क्या कुछ हैं और उनका मतलब क्या कुछ निकल करके आता है उन सभी चीज़ों को। सबसे पहला जो शब्द दोस्तों, उत्साहित करना, एनकरेज करना है। इंग्लिश और हिंदी दोनों में लिखा है मैंने। उत्साहित करने का मतलब होता है आप बच्चे को रीइंफोर्स कर रहे होते हो, मतलब पुनर्बलित कर रहे होते हो, आप उसे मोटिवेट कर रहे होते हो, अभिप्रेरित कर रहे होते हो, एक तरीके से आप उसे उत्साह से भर रहे होते हो कि वह वो काम, कोई भी काम कर सकता है। तो अगर कहीं भी क्वेश्चन में आपको ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन में अगर आपको ये ऑप्शंस में कहीं भी, क्वेश्चन के बाद ऑप्शंस में कहीं भी अगर एनकरेज या उत्साहित करना वर्ड मिलता है तो आपका यही करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका है अपॉर्चुनिटीज़ करके लिखा है अवसर। जैसे आप कहते हो ना कि आसपास की चीज़ों से जोड़ करके बच्चों को पढ़ाने के अवसर दिए जाएं, या फिर जो कक्षा कक्ष की जो गतिविधियां हैं उनको क्या है उनके घर के जीवन से या घर के आसपास की चीज़ों से या फिर रियल लाइफ से जोड़ करके पढ़ाया जाए। तो ये जहाँ कहीं भी आपको देखने को मिलता है, ध्यान दीजिएगा, वो तुरंत ही आपका आपको आंसर के रूप में देखने को मिल जाएगा। तो आपका जहाँ कहीं भी अवसर हो वही आपका जो है करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों इंटरेक्शंस अगर कहीं भी आपको देखने को मिलते हैं, इंटरेक्शन या फिर इंटरेक्शंस करके लिखा हुआ है, ये चीज़ कहने का मतलब ये है कि आपसी अंतःक्रिया के माध्यम से कोई भी चीज़ सीखना। जैसे जब आप बात करते हो स्किल्स को लेकर के, तो वो आपसी अंतः, आपस में संबंधित होते हैं, आप ऐसे में बोल देते हो, या अंतःक्रियाएं वहाँ पर देखने को मिलती हैं, इंटरेक्शंस देखने को मिलते हैं। ये वर्ड अगर कहीं आपको देखने को मिलता है तो तुरंत ही आप इसे ही करेक्ट आंसर मानिएगा और आगे बढ़ जाइएगा। मतलब आपसे क्वेश्चन में Positive पूछा है और अगर ये आपको देखने को मिल रहे हैं तो फिर तुरंत ही आपका ये आंसर हो जाएगा। कहते हैं ना कि इनमें से कौन सा है जो आपकी भाषा शिक्षण को लेकर के सबसे अत्यधिक जो है एक तरीके से उपयोगी रहेगा या कौन सा स्टेटमेंट उपयोगी रहेगा। फिर बात निकल करके आती है learning by doing, real life activity, activity based learning जो भी है, मतलब क्रियाविधि आधारित जो भी शिक्षण गतिविधि है।
करके सीखना। कहीं भी ये अगर आपको शब्द मिलता है, किसी भी ऑप्शन में मिलता है, तुरंत ही भाई लपेटे में लो और आगे बढ़ो। जी हाँ, यही आपका करेक्ट आंसर होगा। फिर बात आती है कंस्ट्रक्टिव को लेकर के। कंस्ट्रक्टिव का मतलब ही होता है एक तरीके से जिसका एक सृजन किया जाए, एक खोज करके, डिस्कवरी करके भी आप बोल देते हो। कहते हैं कि इनमें से प्रतिभाशाली बालकों की पहचान इनमें से कौन सी हो सकती है। तो अगर वहाँ पे कंस्ट्रक्टिव या क्रिएटिव प्रकार का कुछ भी लिखा हुआ है और ये लिखा है कि बच्चों को खोज के अवसर दिए जाएं, ऐसे ऑप्शंस आपको देखने को मिलेंगे, तो आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो यहीं से निकल के आएगा। ब्रेनस्टॉर्मिंग की बात हो जाए, अगर कहीं भी लिखा है कि एक जो सृजनात्मक या सृजनशील जो विद्यार्थी होता है वो काम कैसे करता है, वो किससे रिलेट करेगा, तो सृजनशील विद्यार्थी अपसारी चिंतन करता है यानी डाइवर्जेंट थिंकिंग करता है। ध्यान रखिएगा, डाइवर्जेंट थिंकिंग में वह मस्तिष्क झंझावात यानी कि ब्रेन स्टॉर्मिंग कर रहा होता है। इसे हम मस्तिष्क आलोड़न या मस्तिष्क विलोडन भी कहते हैं। उसके बाद क्या होता है, जहां उसने अपसारी चिंतन किया वहां सृजनात्मकता होगी, और जहां सृजनात्मकता यानी क्रिएटिविटी, वहां पर आपको नवीनता यानी एक डिस्कवरी, एक खोज देखने को मिलेगी। तो ये सारे Positive Tag Words हैं, अगर आपको मिलते हैं ये आपके आंसर में होंगे। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, इसमें क्या लिखा हुआ है, क्रिएटिंग। क्रिएटिंग मतलब निर्माण करना। जैसे कोई भी चीज़ है, बच्चा क्या है, संप्रत्यय का निर्माण करना ऐसे में, या कॉन्सेप्ट का निर्माण करना, कुछ भी अगर ऑप्शंस में ऐसी चीज़ें देखने को मिलती हैं तो तुरंत उसे आप जो है आंसर में रख दीजिएगा। नेक्स्ट है वैरायटी। आपने देखा होगा लिखा रहता है विविधतापूर्ण वातावरण या वैविध्यपूर्ण वातावरण करके लिखा होता है। ये जहाँ कहीं भी आपको वैविध्यपूर्ण वातावरण या वैरायटी देखने को मिले, तुरंत ही यही आपका आंसर के रूप में आपको देखने को मिल जाएगा। ध्यान दीजिएगा, ये जो इस समय पीडीएफ मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ये हमारे टेलीग्राम चैनल इलेक्ट्रॉनिक स्टडी पर आपको मिल जाएगी, लेकिन इसे ऐसे पढ़ने में मज़ा नहीं आएगा क्योंकि वैरायटी केवल वैरायटी लिखा हुआ है। अब इसे वैविध्यपूर्ण या विविधतापूर्ण वातावरण बोलते हैं। तो ये चीज़ आप जब वीडियो देखेंगे तभी समझ में आएगा। लास्ट तक बने रहिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है आपके लिए। यहाँ पर जो इसे तैयार किया है हमने। आगे बढ़ते हैं, इसमें नेक्स्ट है आपका इंटीग्रेटेड, संबद्ध करना या जोड़ना या ऐड ऑन बोल देते हैं इसे। होता क्या है, कहते हैं कि जीवन से जोड़ करके पढ़ाना। कहते हैं भ्रमण पर लेकर के जाते हैं ईवीएस वगैरह में स्टडी के लिए, आप रीजनल टूर, आप जो है ऐसे में एजुकेशनल टूर पर लेकर के जाते हो तो आप रियल लाइफ की चीज़ों से जोड़ करके पढ़ा रहे होते हो। तो इंटीग्रेटेड कहीं भी ऐसे में अगर लिखा है आपका ये करेक्ट आंसर के रूप में होगा। फिर नेक्स्ट है आपका इलस्ट्रेट करना या एक्सप्लेन करना। ध्यान दीजिएगा, एक होता है व्याख्यान और एक होता है स्पष्टीकरण। कभी भी जैसे स्पष्टीकरण की बात होती है तो लोअर क्लास वन टू फाइव के क्वेश्चंस में अगर आपसे पूछा है, पूछता है तो आप उस समय क्या करते हो, स्पष्टीकरण या एक्सप्लेनेशन दे रहे होते हो। बट सिक्स टू एट या अपर क्लास में यही चीज़ व्याख्यान के रूप में ना जानी जाती है। तो छोटी क्लासेस में व्याख्यान नेगेटिव हो जाता है, बहुत अच्छे से ध्यान रखें। जब अपर क्लास की बात करते हो तो आप स्पष्टीकरण की बात कर देते हो। फिर बात आती है एंगेज करना, जिसे हम जुड़ाव, खोजना या बढ़ावा देना कह देते हैं। कहते हैं कि किस तरीके से हम बच्चे को वही चीज़ आप कैसे रियल लाइफ से जोड़ रहे हो, आप कैसे लर्निंग बाय डूइंग वाली जो एक्टिविटी बेस्ड जो भी आपकी क्रियाविधि आधारित गतिविधि है उससे आप जोड़ रहे हो। तो एंगेज करने वाली बात, जुड़ाव, जोड़ने की बात, ये आपके करेक्ट आंसर के रूप में आपको देखने को मिलेगी। एक आता है एम्पैथी। एम्पैथी, सिंपैथी करके भी आप ऐसे बोल देते हो, सहानुभूति। दूसरों के दुख या समस्या को समझना ही सहानुभूति है, ठीक है। तो जब भी क्लास में बच्चे रहेंगे तो आप कभी भी, जैसे कहते हैं ना, कठोरता से पेश आना, ये कभी भी आपके आंसर के रूप में नहीं होगा, वो नेगेटिव में आएगा आपका। कहीं भी लिखा हो सहानुभूति की बात, कि सहानुभूतिपूर्ण शिक्षा की बात होगी तो वो बिल्कुल सही है। बच्चे छोटे क्लास से उठ करके अपने घर से आते हैं, अपने पारिवारिक, अपने क्षेत्रीय परिवेश से, तो ऐसा ना हो कि वो कहीं डर जाएं आप अगर उनके साथ में कठोरता से पेश आएंगे तब, ठीक है। तो सहानुभूति की बात आपको रखनी है, बस यहाँ पर अति नहीं होने देना है। अगर अति सहानुभूति लिखा हुआ है, किसी भी चीज़ की अति अच्छी नहीं होती है, अति सहानुभूति है तो नेगेटिव हो जाएगा। देखिए इसमें क्या लिखा है नेक्स्ट, गेन is Positive. जैसे गेन किसी चीज़ को प्राप्त करना, वो ठीक है, बहुत अच्छी बात है कि ये चीज़ हमने प्राप्त की, लेकिन gain mastery is also positive. जैसे कहते हैं मास्टरी लर्निंग करके एक आपका एक क्वेश्चन था, तो गेन मास्टरी वो भी पॉजिटिव है, लेकिन अगर केवल मास्टरी लिखा हुआ है कि इसमें मास्टरी की बात हो रही है तो वो आपका एक नेगेटिव टैग वर्ड के रूप में देखने को मिलेगा। ध्यान रखिएगा, बाइलिंगुअल चीज़ें हैं तो इंग्लिश और हिंदी दोनों क्वेश्चन पेपर में दोनों चीज़ें आप देखते रहिएगा। चलते हैं एक और वीडियो की तरफ, एक और स्लाइड की तरफ। यहाँ पर क्या है, अगर डेमॉन्स्ट्रेशन करके लिखा हुआ है, जैसे होता नहीं है कि किसी चीज़ का डेमो देना, ठीक है। यहाँ पर मान लीजिए कि आ, कोई भी कोर्स पेज है, कोई आपका जैसे नोट्स हम प्रोवाइड कराते हैं आपको CTET uptet शिक्षक भर्ती की, ठीक है। तो हमने क्या किया कि भाई देखो सैंपल के तौर पर हम आपको एक पीडीएफ दे रहे हैं, एक डेमो दे रहे हैं, आप वहाँ से डेमो देख सकते हो, उसे हम डेमोन्स्ट्रेशन बोलते हैं। ये अच्छी बात है, पॉजिटिव में आता है। फिर बात आती है इंक्लूसिव करके लिखा हुआ है। इंक्लूसिव मतलब समावेशी होता है, समावेशी मतलब सभी को साथ में लेकर के चलना, चाहे वो आपका एक सामान्य बालक हो या फिर आप एक विशेष बालक को लेकर के बात करें, children with special children with special need और जो नॉर्मल चाइल्ड है, आप सभी को लेकर के एक साथ में चल रहे होते हो। नेक्स्ट क्या है आपका, विद साथ, समझ, बोध या कॉम्प्रिहेंशन करके लिखा हुआ है। ध्यान रखिएगा, कहते हैं कि इसके साथ में, जैसे समझ के साथ में, बोध के साथ में, ऐसे कुछ अगर आपको स्टेटमेंट में देखने को मिलता है, यानी कि क्वेश्चन के ऑप्शंस में अगर आपको देखने को ऐसी चीज़ें मिलती हैं तो यही, और पॉजिटिव अगर पूछा है तो यही आपके आंसर को आंसर के रूप में आपको देखने को मिलेंगे। कुछ और चीज़ें हैं इसमें, जैसे फैसिलिटेट लिखा हुआ है। फैसिलिटेट मतलब एक तरीके से व्यवस्था करना, फैसिलिटी देना। तो छोटे बच्चे हैं उनको आप फैसिलिटी देने की बात करते हो, बिल्कुल कि ऐसे में उनको सहूलियत दी जाए, एक बढ़िया वातावरण दिया जाए जिससे वो आसानी से अच्छी तरीके से पढ़ सकें। फिर बात आती है वेरियस को लेकर के, विविधतापूर्ण, वही वेरियस जो अभी वैविध्यपूर्ण वातावरण की बात मैं करके आ रहा हूँ, वही चीज़ है। बात होती है ओपन एंडेड, ध्यान दीजिएगा, ओपन एंडेड का मतलब ही यही है कि आप खुले तौर पर कोई चीज़ या किसी चीज़ का आंसर कर रहे हो। ये बिल्कुल ये जो रिलेट करता है वो आपका डाइवर्जेंट थिंकिंग यानी कि अपसारी चिंतन से रिलेट करता है या संबद्ध करता है। आप किसी एक क्वेश्चन का तरह तरह से अलग अलग तरीके से आंसर कर रहे होते हो या कई प्रकार से उत्तर दे रहे होते हो, अलग अलग बच्चे अलग अलग स्टूडेंट के प्रकार से एक क्वेश्चन का आंसर दे रहे होते हैं, तो वो ओपन एंडेड में हमें देखने को मिलता है। फिर बात आती है एक्टिव करके लिखा हुआ है। एक्टिव का मतलब हुआ सक्रियता। मैंने आपको कई बार बताया है कि जब भी क्लासरूम टीचिंग चल रही होती है तो वहाँ पर सक्रियता बहुत ज़रूरी होती है। आपका सक्रिय होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप सक्रिय नहीं हैं, अगर आप इनएक्टिव हैं, अगर आप पैसिव तरीके से क्लास में बैठे हैं, तो कोई भी चीज़ आप एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग नहीं बोल सकते, आप एक्टिव नहीं हो सकते। ऐसे में आप एक्टिव बेस्ड लर्निंग नहीं, एक्टिविटी तो आपकी क्रियाविधि हो गई, गतिविधि हो गई, ठीक है। उस समय आप सही तरीके से कोई भी चीज़ ग्रहण नहीं कर रहे होगे, ठीक है। तो वो आपकी एक्टिव अगर कहीं भी है, सक्रियता को लेकर के तुरंत आपके आंसर के रूप में आपको देखने को मिलेगा। कुछ और हैं आपके टैग वर्ड्स, इसमें जैसे लिखा है डिकोड करना, ध्यान दीजिएगा। अगर कहीं भी एनकोड लिख करके आ जाए ऑप्शंस में कि बच्चों को एनकोड करने वाली बात, दोस्तों जिस तरीके से एक मैसेज जो है वो एनकोड होता है, ठीक है, एक नॉन रीडेबल फॉर्म में होता है, एक पहेली के रूप में। एनकोड का मतलब होता है किसी चीज़ को आप पहेली में बदल दो। पहेली का मतलब ही होता है कि उसमें जाकर के आप उलझ गए। तो हमेशा जो एनकोड होता है वो Negative Tag Words में काउंट होता है। लेकिन आप जैसे ही कहीं अगर लिखा हुआ है डिकोड करना, ये आपको अगर इंग्लिश वाले देखने को कहीं भी मिल जाए आपके किसी भी ऑप्शन में, तो डिकोड का मतलब होता है जो पहेली है उसको हम सुलझाने की बात कर रहे हैं या उसको हम छोटे छोटे स्टेप्स में तोड़ करके उसके जो भी क्वेश्चन है उसके सॉल्यूशन की बात कर रहे हैं। तो ये कहीं भी अगर आपको मिल रहा है तो वो आपका Positive Tag Word में आपको देखने को मिलेगा। फिर है हैंड्स ऑन एक्टिविटीज़, बिल्कुल वैसा ही कि जो एक्टिविटी आप कर रहे हो ये लर्निंग बाय डूइंग का है कि आपके हाथ पैर, आपकी चीज़ें, आपका दिमाग सब कुछ एक्टिव है और फिर आप लर्निंग कर रहे हो। अगर ये कहीं भी आपको देखने को मिलता है तुरंत आपका आंसर। रेनफोर्स, अभी अभी मैं बता के आया हूँ कि बच्चों को पुनर्बलित करना, पुनर्बलन मतलब होता है पुनः बल देना। एक बार बच्चा किसी चीज़ को समझने में अक्षम रहा है, नहीं समझ पा रहा है, आप फिर से उसे पुनः बलित करेंगे कि कोई चीज, कोई बात नहीं, आप इसे कर सकते हो, है ना, you can do it onwards, आप फिर से इसे कर सकते हो, आप उसे फिर से धक्का देंगे और वो उसके लिए आप उसे प्रोत्साहित करेंगे, ठीक है। फिर मोटिवेशन या अभिप्रेरणा की बात हुई, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर जब हम अभिप्रेरणा मोटिवेशन को लेकर के बात करते हैं, ये आपका Positive में है। यहीं पर एक रिवार्ड करके लिखा हुआ है। आपको मैं बता दूं, जैसे आप जब शिक्षक भर्ती सब्जेक्ट को लेकर के बात करते हो या बीटीसी, डीएलएड या बीएड जिन्होंने किया है, उसमें आपका बाकायदा एक सब्जेक्ट जीवन कौशल करके देखने को मिलता है और उसमें बताया गया है कि रिवार्ड एंड पनिशमेंट भी बहुत ज़रूरी होते हैं। तो आपके क्वेश्चन के ऊपर डिपेंड करता है कि किस तरीके से क्वेश्चन दिया है, and on the basis of that particular question you will define, you will find कि रिवार्ड आपका Positive आएगा या नेगेटिव आएगा। तो ये Positive भी हो सकता है रिवार्ड और नेगेटिव भी हो सकता है, ये क्वेश्चन के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। लेकिन अमूमन देखने को मिला है रिवार्ड और पनिशमेंट वाली चीज़ें जो है वो आपकी नेगेटिव में काउंट होती हैं। नेक्स्ट है एक्सपोज। एक्सपोज का मतलब होता है बढ़ावा देना या फिर देखना या फिर जानना। तो ऐसे में क्या है, बढ़ावा देने की बात किसी भी चीज़ को लेकर के कि हाँ ठीक है, इन चीज़ों को लेकर के काम करना, बच्चे इसमें काम करेंगे, एक्सपोज होना। आपने देखा होगा जो आप देखते हो न्यूज़ वगैरह में और बाकी सारे उसमें। तो ऐसे में क्या है, किसी जैसे कहते हैं ना कि एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग के लिए बढ़ावा देना, आपसी सहभागिता में सहभागिता पूर्ण शिक्षा, ये जो कोऑपरेटिव एजुकेशन है उसके लिए बढ़ावा देना, वो चीज़ें आपकी एक Positive Tag Words में आपको देखने को मिलेंगी। ऑन वर्ड्स कहते हैं ना, अपने शब्दों में। कहते हैं कि जब हम एक भाषा शिक्षा को लेकर के बात करते हैं तो ऐसे में कौन सा इसमें है जो सबसे बेस्ट होगा, तो उसमें लिखा रहता है काफ़ी सारी चीज़ें कि बच्चे अपने शब्दों में किसी चीज़ को अगर बयां करें तो अपने विचार, अपने ऑन वर्ड्स को लेकर के अगर कोई भी बात या चीज़ लिखी जा रही है वो सबसे बेस्ट होता है हमारे लिए। ध्यान दीजिएगा, वो बच्चे के लिए सबसे बेस्ट होता है। फिर बात आती है स्पेशल। लिखा है स्पेशल का मतलब होता है ये आपको सीधे सीधे यही वर्ड्स देखने को मिलेंगे और ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। वैसे गारंटी तो किसी चीज़ की नहीं होती, लेकिन आप जब क्वेश्चन पेपर आप एग्ज़ाम दे करके आएंगे तो आप देखिएगा कि कितने सारे वर्ड्स आपको इसी एक सिंगल वीडियो से उस क्वेश्चन पेपर जो आपका होने वाला है एग्ज़ाम CTET का 31 जनवरी को, या जो भी आपकी टीईटी की परीक्षा होंगी उनमें आपको ये देखने को मिलेगा। स्पेशल का मतलब है स्थानिक सोच, भविष्य के बारे में सोच के पढ़ना। अभी आप यहाँ पर बैठे हो, आपने बहुत जगह देखा CTET की परीक्षा पास करो, है कि नहीं, एक सेकंड में गणित के सवाल हल करो, बाकी सारी चीज़ें। आपने कभी ये सोचा कि CTET आपके कितने सारे लोग पास करके बैठे हैं अभी तक, है ना। आप 2011 से परीक्षा चलती आ रही है, 2011 से 2020 तक जाने कितने लोग बैठे हैं। तो ऐसे में आपको अब ये सोचना है कि केवल CTET ही नहीं, आगे का क्या, आगे भी तो सोच के चलना है। तो ये स्थानिक सोच, ये स्पेशल थिंकिंग होती है आपकी कि आप भविष्य के बारे में, फ्यूचर के बारे में सोच करके पढ़ रहे होते हो। तो आप सभी में भी ये चीज़ें होनी चाहिए और ये हमेशा हमारे Positive Tag Words के रूप में देखने को मिलेगा। आगे चलते हैं, एक और स्लाइड की तरफ चलते हैं और उसमें कुछ और Positive और Negative Tag Words के बारे में हम बात कर लेते हैं। यहाँ पर हम देखेंगे क्या कुछ चीज़ें लिखी हुई हैं। जैसे इसमें लिखा है कि थिंकिंग, सभी सोच के प्रकार। आप थिंकिंग जितने भी आपके सोच के प्रकार है, चाहे वो रेशनल हो, आपका तार्किक प्रकार का क्रिटिकल हो, आपका डाइवर्जेंट हो, आप सारी प्रकार का हो, रिफ्लेक्टिव प्रकार का हो, सभी प्रकार की जो सोच है वो आपकी Positive होती है। एक जो कन्वर्जेंट थिंकिंग है, एक जो अभिसारी चिंतन है, वो आपका नेगेटिव में आपको देखने को मिलेगा। तो अभी Negative Tag Words में हम उसके बारे में भी बात करेंगे, ठीक है। बाकी सारे के सारे आपके Positive में आएंगे। आपका कहीं भी अगर ये ऑप्शन में दिख रहा है, इसे आंसर करिए और आगे बढ़िए, ठीक है।
नेक्स्ट है गैदरिंग, इकट्ठा करना कहीं, कई जगह से ला करके। जैसे होता यह है कि एक प्रोजेक्ट वर्क दे दिया गया, अब आप क्या कर रहे हो, बच्चा क्या कर रहा है कि पिताजी से है, माताजी से, भाई बहन से, दोस्तों से चीज़ों को ला करके फिर एक जगह इकट्ठा कर रहा है, एक जगह एक प्रोजेक्ट तैयार कर रहा है, एक असाइनमेंट तैयार कर रहा है, कुछ भी कह सकते हो। ये बात हमेशा पॉजिटिव होती है हमारे उसमें, ठीक है। फिर है नर्चर करके लिखा हुआ है। नर्चर का मतलब होता है पोषण, या फिर जब हम बोल देते हैं पोषण कह देंगे, या वातावरण के साथ भाषा सीखना। नर्चर करना तो वातावरण के साथ में कहते हैं कि वातावरण या फिर जो आसपास की चीज़ें हैं या फिर जो रियल चीज़ें हैं उनके साथ में चीज़ों को जोड़ करके पढ़ाना। दोस्तों हेल्दी एनवायरनमेंट, एक स्वस्थ वातावरण का होना बहुत ज़रूरी है एक अच्छे शिक्षण के लिए। ध्यान दीजिएगा, अगर वातावरण वहाँ पर स्वस्थ नहीं होता है, हो हल्ला होगा, सारी चीज़ें होंगी, तो बच्चों का ध्यान जो है वो भंग होगा। फिर बात आती है टीम वर्क। टीम वर्क का मतलब होता है सामाजिक कार्य की भावना। ये बहुत ही बेस्ट होता है टीम वर्क। अकेले से काम करना करने से जो बेहतर एक चीज़ है वो है टीम वर्क, क्योंकि आप अकेले ही कहते हैं ना कि एक अकेला चना जो है आपका भाड़ और जो भी नहीं फोड़ सकता और बाकी सारी चीज़ें, तो टीम वर्क बहुत ज़रूरी होती है। सामाजिक भावना का विकास, सहयोगी भावना का विकास, आपसी समूह समूह वार्तालाप, समूह प्रतिक्रिया, समूह क्रिया, ये सभी कहीं अगर आपको देखने को मिलते हैं वर्ड्स तो आपके वो आंसर के रूप में आपके देखने को मिलेंगे। फिर बात आती है पीयर लर्निंग, सहपाठी अधिगम। ये भी आपका मैंने अभी अभी बताया आ, बताया आपको कि सहपाठी अधिगम, कोऑपरेटिव टीचिंग, सहयोगी अधिगम, ये सभी आपके Positive Tag Words में देखने को मिलेंगे। फिर है अप्रिसिएटिंग, मतलब होता है शाबाशी देना बच्चे को। कोई भी चीज़ है आप उसे शाबाशी दीजिए, ऐसे वो कहीं ना कहीं रिइंफोर्स होगा, पुनर्बलित होगा, उसे उसकी अंतरात्मा बोलेगी कि गुरुजी आज हमारी प्रशंसा किए हैं तो थोड़ा सा हमें आगे बढ़ना चाहिए। हैं, बहुत बढ़िया लगा, बड़ा अच्छा लगा। आप खुद भी देखते होंगे कि जब आप पढ़ने गए होंगे या आपने कोई एक किसी भी सवाल का आपने आंसर किया और सर जी ने बोला वाह बेटा क्या बात है, हैं? वाह बेटी क्या बात है, तो ऐसे वाली चीज़ें जो है, अब बेटी भी बोल दिया इसीलिए नहीं कहोगे कि जेंडर <laughs> जो है डिस्क्रिमिनेशन की बात हो रही है, नहीं रूढ़िवादिता वाली बात। तो दोनों ही चीज़ें आपको यहाँ से देखने को मिलेंगी। फिर आगे बात आती है कंस्ट्रक्ट करना, निर्माण करना। कहीं भी अगर आपका लिखा है कि निर्माण करने को लेकर के कंस्ट्रक्ट, जो मानसिक तौर पर आपकी या फिर भाषाई तौर पर ऐसी चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं, तो ये आपका आपको तुरंत आंसर के रूप में देखने को मिलेगा। आगे चलते हैं दोस्तों, इसमें देखिए लिखा हुआ है डाइवर्जेंट, जो अब सारी प्रकार का चिंतन होता है, बहुत अच्छे से याद रखें। एक सृजनशील बालक के साथ में हमेशा डाइवर्जेंट थिंकिंग की बात जो है वो देखने को मिलती है। जहाँ डाइवर्जेंट थिंकिंग वहाँ सृजनात्मकता, क्रिएटिविटी, क्रिएटिविटी के बाद में आपको नवीनता देखने को मिलेगी। तो क्रिएटिविटी देखिए अगला यही लिखा हुआ है आपका, ठीक है, जिसे हम सृजनात्मकता बोल देते हैं, सृजन करना। तो ऐसे में बच्चा अपने दिमाग का इस्तेमाल कर रहा होता है, ठीक है, अपनी चीज़ों को। तो क्रिएटिव ज़रूरी नहीं कि केवल प्रतिभाशाली ही हो, और भी बच्चे सोच सकते हैं ऐसा, लेकिन जो मुख्यतः है क्योंकि उसका जो स्टैंडर्ड है, आईक्यू लेवल है और बाकी सारी चीज़ें वो स्वस्थ रहती हैं, सही रहती हैं, ठीक रहती हैं, तो ऐसे में वो क्रिएटिव थॉट अपने आप में जनरेट कर पाता है। कौन? एक गिफ्टेड चाइल्ड, एक प्रतिभाशाली बालक, ठीक है। इसलिए अक्सर हम क्रिएटिव या क्रिएटिविटी वाली चीज़ें उसी के साथ में जोड़ते हैं। फिर है इंक्लूसिव एजुकेशन।
इसे हम एसिमिलेटेड एजुकेशन, आत्मसातीकरण शिक्षा, इसे हम एक समावेशी शिक्षा भी बोल देते हैं, जहाँ पर आपका एक नॉर्मल चाइल्ड और आपका C W S N, C W S N क्या बोला मैंने, C W S N children with special need, ये सभी एक स्थान पर बैठा करके पढ़ाए जा रहे होते हैं किसी के स्कूल में। रियल लाइफ अभी अभी बता के आ चुका हूँ मैं। इनेबलिंग प्रैक्टिस, प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है, अभ्यास कार्य करवाना, कहते हैं ना अभ्यास करवाना, तो ऐसे में अभ्यास वाली बातें कहीं भी देखने को अगर मिलती हैं तो प्रैक्टिस हो रही होती है बच्चे की और वो हमारे लिए Positive Tag Word में आएगा। डिबेट और डिस्कशन, एक जगह आपका क्वेश्चन जैसे लिखा हुआ होता है कि वो आपस में संवाद करते हैं, हिंदी में संवाद लिख देता है, इंग्लिश में डिबेट लिख दिया। अब जब आपने संवाद देखा तो बोलोगे अरे यार तो प्राइमरी में बच्चे संवाद कैसे करेंगे, ये बात तो गलत लिखी है। लेकिन ध्यान दीजिए डिबेट लिखा हुआ है, तो डिबेट में क्या हो सकता है कि टीचर ने बोला और बताओ बेटा तुम तुम गए थे आपकी होली में, दिवाली में गए थे, और बताओ दिवाली में क्या क्या जलाया, क्या क्या किए तुम, चलो राम तुम बताओ, सुरेश तुम बताओ, मुकेश महेश तुम बताओ कि क्या कुछ हुआ है नहीं, मितेश तुम बताओ क्या हुआ, सचिन तुम बताओ। तो ऐसे में क्या है, जितने बच्चे बैठे हैं वो अपने अपने विचारों को वहाँ पर एक्सप्रेस कर रहे होते हैं, जो भी अपनी अपनी चीज़ें होती हैं उसको क्या कर रहे होते हैं, बता रहे होते हैं। तो वह भी एक डिस्कशन और डिबेट ही हुआ। ये हमेशा Positive Tag Word में होता है, ध्यान रखिएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, अगले स्लाइड की तरफ। आपका भी अभी जब प्रीवियस आप पेपर को लेकर के बात करते हो तो सीधा सीधा आपसे पूछ लिया था रियालिया करके, ये वर्ड ही लिखा हुआ था। रियालिया मतलब होता है कि रियल लाइफ से जोड़ करके, ठीक है, आप जो रियल लाइफ से दैनिक एकदम जीवन से जोड़ करके चीज़ों को बताते हो, रियालिया के तहत आपको देखने को मिलती हैं, ठीक है। तो आपका जो है जहाँ कहीं भी ये देखने को मिले तुरंत ही आपका आंसर हो जाएगा। रेमेडियल क्लास या रेमेडियल टीचिंग की बात, कहीं भी अगर आपका निदानात्मक शिक्षण के बाद देखने को मिलता है उपचारात्मक शिक्षण, पहले बच्चों का आप निदान करते हो, उसके बाद आप उनके उपचार करने की बात करते हो। कहीं भी रेमेडियल टीचिंग के बारे में बात की गई है तो आपका आंसर जो है यहीं से तुरंत निकल करके आएगा। प्रीवियस नॉलेज पूर्व ज्ञान से और प्रायर नॉलेज, कहते हैं ना कि बच्चों को उनके पूर्व ज्ञान से जोड़ करके पढ़ाना, ये वही चीज़ यहाँ पर लिखी हुई है। तो आगे से बहुत अच्छी तरीके से याद रखिएगा कि ये आपको कहीं भी मिलते हैं। दोस्तों अभी हम Positive Tag Words के बारे में बात करते कर रहे हैं। कुछ भी आपको इतने समय में अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ जितने लोग हो यहाँ पर वीडियो को लाइक आप ज़रूर करके जाया करो। अपने जो भी फेसबुक है, जो भी व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, जहाँ कहीं भी आप एक्टिव रहते हो, शेयर भी ज़रूर कर दिया करें। नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, रेड बेल आइकन के साथ में ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट करें, जिससे कि सभी Videos की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आप वीडियो लाइक करते हो, ध्यान दीजिएगा, तो ऐसे में क्या होता है कि जो बाकी बच्चे हैं वो आते हैं, उनको लगता है कि हाँ वीडियो में कुछ सही है, बच्चों ने लाइक किया है तो हमें इसे पढ़ना चाहिए। आप समझ रहे हैं कि नहीं? ठीक है, चलिए बाकी आप हमसे नोट्स भी प्राप्त कर सकते हैं। 8081 यहाँ पर मेरा कॉन्टैक्ट नंबर लिखा हुआ है। Complete hand written notes N C E R T based eight zero eight one seven four three seven three four पर व्हाट्सएप करके आप इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। दोस्तों अब आ गए हैं हम Negative Tag Words पर।
आखिर यहाँ से कौन-कौन से शब्द हैं, कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो हमें देखने को मिलेंगी। सबसे पहली चीज़ आपकी लिखी हुई है डिक्टेट करना। डिक्टेट का मतलब होता है कॉपी करना या नकल करवाना, मक्खी की जगह है मक्खी चिपकवाना, आप समझ रहे हो। तो कहीं भी अगर डिक्टेट करवा रहा है टीचर किसी भी चीज़ को लेकर के, तो उसका मतलब है वो नेगेटिव है आपका। तुरंत ही नकारात्मक आपके टैग वर्ड्स में आएगा, तुरंत आप नेगेटिव में रखोगे, आपसे नहीं इनमें बोलेगा इनमें से कौन सा नहीं होना चाहिए कक्षा शिक्षण में, तो लिखा होगा डिक्टेट करना या नकल या कॉपी, तो वो तुरंत गलत हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर जो बच्चों के सोचने की जो शक्ति होती है वो ख़त्म हो जाती है। फिर है रट्टा मारना, रटंती, मेमोराइजेशन। एक चीज़ याद रखिएगा, मेमोरी कहते हैं स्मृति को बढ़ाना या स्मृति के बारे में सोचना, स्मृति का विकास। दोस्तों मेमोरी शब्द पॉजिटिव है, लेकिन मेमोराइजेशन कहीं भी अगर लिखा है तो उसका मतलब होता है याद करना, वही रट्टाफिकेशन वाली बात, वही रटंत प्रणाली, तो वो तुरंत आपका गलत हो जाएगा। फिर है डिस्करेज, हतोत्साहित करना। हतोत्साहित का मतलब होता है उत्साह को कम करना। कहीं भी अगर ऐसा वो लिखा है तो ये Negative Tag Words में आते हैं। कहते हैं ना कि बच्चों को हतोत्साहित करना चाहिए, नहीं, बच्चों के उत्साह को कम करना नहीं है हमें, हमें बच्चों के उत्साह को बढ़ाना है, हमें मोटिवेट करना है कि वो क्लास में टीचर से सवाल पूछ सके। ये आपका एक सवाल पूछा गया था, Pedagogy का ही है। फिर है पनिशमेंट, सजा का प्रावधान। हमेशा जब आप पनिशमेंट को लेकर के बात करते हो तो नेगेटिव में आपको देखने को मिलेगा अमूमन केसेस में। फिर है होमवर्क या गृह कार्य। दोस्तों कभी भी बच्चों को आप प्राइमरी लेवल पर गृह कार्य की बात नहीं करते हो। अपर प्राइमरी में तो वैसे भी गृह कार्य की बात खत्म हो जाती है, वहाँ पे आप प्रोजेक्ट वर्क, असाइनमेंट्स हैं आपके, ये सारी चीज़ें आप दे रहे होते हो, या एक टीचर जो है वो दे रहा होता है। गृह कार्य इसलिए नहीं क्योंकि उस समय आप गृह कार्य आपने दे दिया, गए वो वहाँ से किसी से भी छपवा के लेकर के चले आए। ऐसे में जो एक खुद की जो सोच है, जो खुद का विचार है, वो देखने को नहीं मिलेगा आपको। आप सामने से कोई चीज़ क्लास वर्क करवा रहे हो तो वहाँ पर ये चीज़ें आप देख सकते हो, लेकिन होमवर्क में नहीं, इसीलिए होमवर्क नेगेटिव में आ जाता है। नेक्स्ट है मेजरमेंट की बात हो रही है। मेजरमेंट में क्या है, कहीं भी अगर मापन की बात की गई है कि नंबर के आधार पर मापन करना, रैंक के आधार पर मापन करना, ग्रेड के आधार पर मापन करना, पास फेल करना कि बच्चे इतने पास हैं इतने ये, इनको वर्गीकृत किया जाए, इनको ऐसे रखा जाए, कुछ भी अगर ये मिलता है तो नेगेटिव। ये जो मैंने माइनस करके ये वी ई बनाया है, नेगेटिव लिखा हुआ है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, तो ये चीज़ आपकी नेगेटिव हो जाएगी। फिर है रिलैक्स या फिर आराम करवाना। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, आराम करवाना, बच्चे को आराम करवाने के लिए तो आप स्कूल में बुलाए नहीं हो, है कि नहीं, आराम से पीछे लगा करके जो आपकी बेंच है और सो जाए उसी पे, तो आराम नहीं करवाना है भाई, ध्यान रखिएगा, आराम नहीं करवाना है। ये चीज़ आपकी वहाँ पर गलत उसमें चली जाएगी, नेगेटिव में चली जाएगी। रिलैक्स वाली बात जो है तो ये चीज़ आप बहुत अच्छे से याद रखिएगा, ध्यान रखिएगा। थोड़ा सा हम आगे बढ़ते हैं इस पर। फिर बात आती है दोस्तों नियम, रूल, फार्मूला करके लिखा हुआ है। कहीं भी अगर आपको रूल को लेकर के बात हो रही है कि नियम कानून सिखाना, नियम कानून बनवाना या जो भी बातें हैं, वो तुरंत ही हमारे Negative Tag Words में काउंट होंगी, वही हमारे आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन में नहीं पूछा है, तुरंत ये तुरंत चूज़ करिएगा।
फिर बात आती है लेक्चर को लेकर के, व्याख्यान देना है एक तरीके से। तो जो व्याख्यान वाली बात होती है वो अपर क्लासेस में होती है, कभी भी प्राइमरी क्लासेस में जिनको आप तवज्जो प्राथमिकता नहीं देते हो, ये बात आप ध्यान रखिएगा। फिर बात आती है लेक्चर मेथड। लेक्चर मेथड वही चीज़ें आपकी कि आप उन मेथड को यूज़ में ला रहे हैं व्याख्यान को, तो व्याख्यान आप देते हो जब बड़ी क्लासेस होती हैं, छोटी क्लासेस में बच्चों को समझ में आएगा नहीं कि एग्जैक्टली आप बोल क्या रहे हो। आप एक कोई टॉपिक उठाए और आप शुरू हो गए कि प्रकाश संश्लेषण क्या है बेटा, आज हम पढ़ेंगे, और आपने उस पर लेक्चर देना शुरू कर दिया। जब तक जब तक आप उन चीज़ों को एक कहते हैं ना कि एक लोअर लेवल पर आकर के एक रियल लाइफ से जोड़ करके उनके उनके आसपास की चीज़ों से जोड़ करके नहीं पढ़ाओगे तब तक वो उनके लिए लाभकारी नहीं होगी। ग्रेडिंग की बात अभी भी पीछे भी मैंने ग्रेड को लेकर के बताया था, कहीं भी लिखा है Negative Tag word. जज करना, टेस्ट करना, टेस्टिंग करना, परीक्षा लेना, <laughs> ये सारी चीज़ें क्या है आपकी Negative Tag Words में आपको देखने को मिलेंगी, याद रखिएगा। एक रोट लर्निंग करके होता है, R O T E learning, या फिर इसे क्राइमिंग बोलते हैं, या फिर इसमें लर्न करके लिखा होता है। कहीं भी लर्न है मतलब याद करना, रोट लर्निंग, क्राइमिंग सभी रटने ही वाली चीज़ें हैं। इंग्लिश वाले ध्यान रखें, जो इंग्लिश मीडियम थोड़ा सा है, या आप भी ध्यान रखो, ज़रूरी नहीं है। आप जैसे लगे कि यार पॉजिटिव हिंदी वाले में ये समझ में नहीं आ रहा है कि एग्जैक्टली इसमें कहना क्या चाह रहे हैं, तो आप तुरंत प्रेफर करो किसे, जो आपका इंग्लिश में लिखा हुआ है। कहीं भी रोट लर्निंग, क्राइमिंग करके कुछ भी लिखा है तो वो आपका नेगेटिव उसमें चला जाएगा। ये रटना होता है, इसको हिंदी में बोलते हैं। फिर ड्रिल पॉजिटिव होगा। अगर कहीं भी ड्रिल मेथड कहते हैं ना, ड्रिल मेथड, ड्रिल ड्रिल जैसे खुदाई नहीं करते हो, ड्रिल करना, पानी निकालने के लिए ड्रिलिंग हो रही है, जो भी चीज़ें हैं, तो आप सोच रहे होते हो, आप अपने दिमाग का इस्तेमाल कर रहे होते हो कि एक पर्टिकुलर क्वेश्चन का आपका आंसर क्या आएगा, तो वो ड्रिल में आपका चला जाएगा। ठीक है, चलिए बड़ी अच्छी बात है, आगे चलते हैं। उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छा लग रहा होगा या पसंद आ रहा होगा। यहाँ पर एक नोट टेकिंग और नोट मेकिंग दो बातें होती हैं दोस्तों, बहुत अच्छे से याद रखिएगा। नोट टेकिंग ये पैसे वाला नोट नहीं है, हाँ जी, कर्रा नोट वो नहीं है। नोट टेकिंग मतलब होता है आप गए और किसी से नोट्स लेकर के चले आए, ठीक है, और आपने क्या किया, छाप दिया वही उठा करके। और एक है नोट मेकिंग, तो नोट मेकिंग में आप अपने दिमाग का इस्तेमाल कर रहे होते हो, अपने विचारों, जो भी आपकी थॉट प्रोसेस है, आप उसको यूज़ में ला रहे होते हो, तो Positive Tag Word में आएगी। कहीं भी नोट टेकिंग लिखा हुआ है वो नेगेटिव में आएगी। फिर बर्डन करके लिखा है, जिसे हम बोझ बोल देते हैं, बर्डन बोझ। कभी भी बच्चों पर बोझ डालने के बाद कहीं भी लिखा हुआ है कि परिभाषाओं या संप्रतियों का बोझ डालना, बोझ बोझ बोझ, तुरंत ही नेगेटिव होगा। कहेंगे कि इनमें से कौन सा इनमें सही नहीं है, कहीं भी आपको बर्डन बोझ दिखे तुरंत उसको लपेटे में ले लो, काम तमाम उसका। एनकोड करके अभी अभी मैं आपको बता करके आया हूँ, ध्यान रखिएगा कि जो एनकोड वाली चीज़ें होती हैं वो जैसे होता नहीं कि पहेली बनाना, ठीक है, एक क्वेश्चन कोई भी पहेली बनाना है, उलझाना, तो ये बच्चों के लिए सही नहीं होता है। जहाँ कहीं डिकोड होगा वो उनके लिए पॉजिटिव होगा, एनकोड Negative Tag Words में काउंट होता है। Lack of knowledge, lack of ये, लैक ऑफ जो भी चीज़ें हैं, तो लैक मतलब कमी ही है, कमी मतलब नेगेटिव में तुरंत आपको ये भी चीज़ आपको देखने को मिलेगी। शिकायतें, कंप्लेंट, मतलब बच्चा सही से पढ़ाई नहीं कर रहा है, तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए, सही से क्लास में बिहेव नहीं करना है तो क्या क्या करना चाहिए, आप अभिभावकों को बुलाएं, है कि नहीं, आप प्रिंसिपल को बुलाएं, आप उनको बुलाएं, इनको बुलाएं। और फिर एक ऑप्शन लिखा होता है कि टीचर को उसकी जो भी चीज़ें हैं उसको खुद से समझना चाहिए। तो भैया खुद से समझना चाहिए, आप समझ रहे हो, आप अगर कंप्लेंट ही करते रहे तो फिर काम हो चुका, ठीक है। फिर है यहाँ पर सेट ऑफ। ये सेट ऑफ यानी फिक्स है, लिमिट है, सीमाओं में बांध देना। कहते हैं कि बच्चों को लिमिट कर देना, लिमिट कर देना, सीमित कर देना। कहीं भी सीमित ज्ञान, सीमित कोई भी चीज़ है, जो भी आपकी अवबोध है, कुछ भी अगर ऐसी बातें देखने को मिलती हैं वो आपकी Negative Tag Words में चली जाएंगी। ये बात बहुत अच्छी तरीके से आप जान के रखिएगा, ध्यान करके रखिएगा। दोस्तों चलते हैं आगे। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कहीं भी ओनली लिखा हुआ होता है, एकमात्र लिखा हुआ होता है। आप तुरंत क्या करते हो, उसको उठाते हो कि हाँ भैया एकमात्र वाली चीज़ें हमेशा नेगेटिव में आती हैं। कॉज, कारण या बाधा कहीं भी अगर लिखा हुआ है वो तुरंत आपका नेगेटिव में आपको देखने को मिलेगा। फिर एक बात निकल करके आती है अवॉइड। बच्चों को कभी भी हमें अवॉइड या नज़रअंदाज नहीं करना है, बहुत अच्छे से याद रखें। इग्नोर करना और अवॉइड करना में हमें अंतर यही है कि इग्नोर आप थोड़े समय के लिए करते हो, हैं, इग्नोर कर दिए कि बच्चे ने कुछ बोला, चलो छोड़ो कोई बात नहीं। लेकिन अवॉइड करने का मतलब है आप लंबे समय के लिए उसे अवॉइड कर रहे हो। तो आप इग्नोर वाली बात जो है थोड़े समय के लिए और अवॉइड, लेकिन आप ये दोनों ही चीज़ें बिल्कुल से नहीं करोगे। बच्चा क्या कुछ उसकी दिक्कतें समस्याएं हैं, you have to take care of that particular thing. जो भी उसकी चीज़ें हैं आपको ध्यान रखना है, आपको जो भी है उसका ख्याल रखना है। जेंडर बायस नेक्स्ट में लिखा हुआ, कभी भी लैंगिक भेदभाव को लेकर के आप आंसर नहीं करोगे। जेंडर बायस की कहीं भी कोई भी बातें देखने को मिलती हैं, आपको मिलता है कि एक लड़का ये कर सकता है, लड़की नहीं कर सकती, ये वो, ऑप्शंस में कहीं भी जेंडर बायस की बात है तो वही आपका आंसर होगा। एरर या गलती निकालना, आप कोई भी चीज़ है, कोई भी बच्चा है, कुछ भी रिप्रेजेंट कर रहा है, एक्सप्रेस कर रहा है, जो भी बातें हैं, तो आप गलती निकालने की चीज़ नहीं करोगे कि अरे तुम्हारी ये गलतियाँ हैं वो गलतियाँ हैं। आप समझो, आप बच्चे को बताओ ऐसे में कि बेटा ये चीज़ें हैं जिनमें आपको सुधार करने की ज़रूरत है, ठीक है, ये बात हो गई। फिर बात आती है आइसोलेट करना, अलग थलग कर देना, स्कॉल्डिंग, स्कोल्ड करना, माफ़ी चाहेंगे, स्कोल्ड मतलब डांटना होता है, ठीक है। आपको उन्हें डांटना नहीं है बिल्कुल से, आपको आइसोलेट नहीं करना है कि आपने क्या किया, बच्चा पढ़ने में सही नहीं है, एक बहुत ही प्रतिभाशाली बच्चे हैं तो उनको आप बढ़िया कुर्सी आगे दे दियो और जो नहीं पढ़ रहे हैं उनको पीछे बैठा दियो ले जाके, तो ये गलत बात है, ठीक है। ये का बहुत अच्छे से ध्यान रखा कि हमें सबका, ठीक है। तो बहुत आगे बढ़े एक और स्लाइड है, आगे चलते हैं। इसमें यहाँ पर लिखा हुआ है आपके लॉट ऑफ करके, कहीं भी आपको अत्यधिक वाली बातें देखने को मिले, अ लॉट ऑफ कहीं भी लिखा हुआ है वो आपको नेगेटिव आपके टैग वर्ड्स में देखने को मिलेगा, ठीक है। विदाउट करके लिखा हुआ है, विदाउट ये विदाउट वो, जो भी चीज़ें हैं वो भी आपको नेगेटिव में ही काउंट होगा। अभी जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो एक्टिव है, एक्टिव सक्रिय होना, पॉजिटिव में होना, पैसिव वाली चीज़ें निष्क्रियता, वो आपके Negative Tag Word है। फिर स्टेरियोटाइप कहीं लिखा हुआ है, यानी कि रूढ़िवादिता वाली बातें आप कर रहे हो कि पहले तो यही चला आ रहा था हमारे, है नहीं, परंपरा अनुसार ये बातें हैं, तो वो जो कहीं भी जहाँ कहीं भी ये बातें देखने को मिलेंगी वो गलत होंगी।
फिर है लेबल करना। आप लेबलिंग कर रहे होते हो कि ये बच्चा यहाँ पे होगा, प्रतिभाशाली है तो ये करेंगे, इसे हम वर्गीकरण करना भी बोल देते हैं। ये बातें नेगेटिव में आपकी काउंट होती हैं, बहुत अच्छे से याद रखें। डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन, देखिएगा डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन हमेशा नेगेटिव में आता है कि आप बहुत अधिक एक्सप्लेन करके बता रहे हो, तो ये चीज़ गलत है। कहते हैं ना कि जो ज़्यादा ज्ञान होता है, अति ज्ञान, वो घातक होता है। ऐसे में एक्स्ट्रा नॉलेज या फिर बहुत ज़्यादा नॉलेज। लेकिन अगर क्लियर एक्सप्लेनेशन है कि बहुत स्पष्ट तरीके से इसका स्पष्टीकरण दिया गया है, वो पॉजिटिव में आएगा। फिर अभी अभी मैंने आपको बताया था कि जो कन्वर्जेंट की बात है, जो अभिसारी प्रकार की जो चिंतन जो बातें हैं वो आपको कहाँ से देखने को मिलेंगी, तो वो आपकी यहाँ से देखने को मिलेंगी। जो कन्वर्जेंट या फिर अभिसारी प्रकार की बातें होती हैं वो जैसे होता नहीं है कि आप क्या करते हो कि रटी रटाई चीज़ें एक है कि भाई ठीक है, मैंने क्या कहा कि भारत का संविधान बन करके कब तैयार हुआ, या भारत का संविधान आपका लागू कब हुआ, तो आपने बोला 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ और आप आगे बढ़ गए। ये चीज़ें कन्वर्जेंट, लेकिन ध्यान रखिएगा हमेशा के लिए ये भी नहीं नेगेटिव होती हैं, डिपेंड करता है क्वेश्चन के ऊपर। ये तो बड़ी अच्छी बात है कि आपने चीज़ें हमें पता थी और एक लाइन में हम लिखे और आगे बढ़ गए, लेकिन अक्सर आप इसे नेगेटिव कंसीडर करते हैं करते हैं, ध्यान रखिएगा। और जो अपसारी चिंतन है, डाइवर्जेंट थिंकिंग, उसे आप Positive Tag Words में कंसीडर करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर ये था आपका Positive Negative Tag Word का वीडियो। जो पीडीएफ आपको मैं आपके आप अपने इलेक्ट्रॉनिक स्टडी या आप सभी के इलेक्ट्रॉनिक स्टडी जो आपका टेलीग्राम चैनल है उस पर दूंगा, उसमें जो प्रमुख प्रमुख चीज़ें हैं जैसे मधुबनी पेंटिंग के बारे में, कचनार फूल, ये वो सारी चीज़ें क्या होती हैं, केले के बारे में, और इन सभी को लेकर के क्या कुछ बातें हैं, ये भी चीज़ आपको उसी पीडीएफ में, मैं इसी पीडीएफ में मैंने रखी हुई है, तो एक साथ में आपको चीज़ें मिल जाएंगी। बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी पीडीएफ, आपके लिए पीडीएफ होगी, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। औरों को भी इस वीडियो के बारे में, इसके बारे में ज़रूर बताएं, इस पीडीएफ को औरों तक भी शेयर ज़रूर करिएगा, जिससे कि बहुत अच्छी तरीके से आपकी, आप सभी लोगों की पढ़ाई हो सके। शुभकामनाएं आप सभी को एक बड़ी वाली कि अच्छे से आप पेपर दे करके आइए, और जो है हम मिलेंगे आपसे जल्दी ही एक और वीडियो को लेकर के। इसमें भी काफ़ी सारी चीज़ें मैंने बताई हुई हैं, हाथी, ये वो, घर, आपके जड़ तना और क्या कुछ चीज़ें होती हैं, रेगिस्तानी ओक को लेकर के, बिहू त्यौहार, जो भी आपके क्वेश्चन सवाल पूछे जाते हैं सभी के बारे में हमने बात किया हुआ है। कुछ अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करके जाइएगा। मिलते हैं आपसे हम जल्द ही एक और वीडियो को लेकर के। कोई दिक्कत है, कोई समस्या है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करें। शुक्रिया आप सभी का, तब तक के लिए thank you.